राधे राधे फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। हर माह में कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को गणेश संकष्टी व्रत होता है, पर भादवे की कृष्ण पक्ष की चौथ बहुला चौथ के नाम से जानी जाती है। इसमें महिलाएँ जो व्रत धारण करती हैं, वे अपने अखंड सुहाग की कामना तथा पुत्र की लंबी आयु की कामना के लिए करती हैं। इस दिन महिलाएँ गेहूँ, चावल या कोई और अनाज नहीं का सेवन नहीं करती। वे गाय से बने दूध, दही, घी, मिठाई इत्यादि का भी सेवन नहीं करती हैं। इस दिन वे सिर्फ जौ की रोटी का सेवन करती हैं। वह भैंस के दूध उपयोग में ला सकती हैं। इस दिन भर वो व्रत करके अपने परिवार की मंगल कामना करती हैं। इस दिन गाय और बछड़े की पूजा की जाती है। गाय को तिलक लगाती हैं, उन्हें चारा देती हैं, आरती करती हैं तथा शाम के समय गाय की पूंछ में जौ से जल डाल करके अर्घ देती हैं। उसके बाद ही भोजन करती हैं। भोजन में जौ की रोटी का सेवन करती हैं, फल खा सकती हैं। बहुला चौथ की कथा इस प्रकार है। कृष्ण भगवान जब नंद बाबा के यहाँ लीला करने के लिए अवतरित हुए तो स्वर्ग के देवी देवता गोप गोपियों का रूप धारण करके गोकुल पहुँच गए। उनकी इसी लीला का आनंद लेने के लिए कामधेनु के भी मन में उनकी सेवा करने का मन हुआ और वे उनकी लीला देखने के लिए लालायित हो उठे। और ऐसा विचार कर कामधेनु ने अपने अंश से बहुला नाम की गाय बनकर नंद बाबा की गौशाला में पहुँच गए। जब भगवान बड़े होने लगे तो गायों के साथ साथ उनका लगाव भी बढ़ने लग गया, लेकिन बहुला नाम की उस गाय के साथ भगवान कृष्ण का विशेष प्रेम था। एक बार श्री कृष्ण गायों को चराने जंगल में गए। बहुला नाम की वह गाय भी उनमें शामिल थी। संध्या के समय जब भगवान गाय चराकर वापस लौट रहे थे तो बहुला नाम की गाय झुंड से अलग हो गई थी और रास्ता भटक चुकी थी। भगवान जान चुके थे कि बहुला मार्ग भटक चुकी है तो उनसे लेने पहुँचे। तो प्रभु के मन में आया कि क्यों न मैं बहुला की परीक्षा ली जाए। भगवान श्री कृष्ण सिंह का रूप धारण कर बहुला की तरफ झपटे। तब बहुला ने सिंह के आगे प्रार्थना की कि हे सिंहराज, निश्चय ही अब मैं आपका आहार हूँ, लेकिन मेरी आपसे एक विनती है, यदि आप उसे मान लें तो। सिंह रूपी धारी भगवान बोले, बोलो क्या कहना चाहती हो?
बहुला ने कहा, मैं सुबह से जंगल में आई हुई हूँ और अब घर लौटते समय मैं अपने झुंड से बिछुड़ गई और मार्ग भटक गई। घर पर मेरा छोटा सा बछड़ा है जो केवल मेरे दूध पर ही है, भूखा है। आप अभी मुझे जाने दें, शीघ्र ही मैं बछड़े को दुग्धपान कराकर लौट आऊँगी, तब आप मुझे खा लेना। सिंह ने कहा, मैं कैसे तुम्हारी बात पर यकीन करूँ? मैं हाथ आए हुए आहार को कैसे छोड़ दूँ? अगर तुम वापस ना आई तो मैं भूखा ही रह जाऊँगा। तब बहुला ने सत्य व धर्म की शपथ लेकर कहा कि मैं शीघ्र ही वापस लौट आऊँगी। बहुला की शपथ से प्रभावित होकर सिंह रूपी भगवान कृष्ण ने उसे जाने दिया। कुछ समय बाद बहुला अपने बछड़े को दुग्धपान कराकर उसे प्रेम से बहलाकर वापस वन में आ गई। बहुला की सत्य निष्ठा को देखकर श्री कृष्ण अत्यंत प्रसन्न हुए और अपने वास्तविक स्वरूप में आकर भगवान ने कहा, हे बहुला, मैं तुमसे अत्यंत प्रसन्न हूँ। तुम मेरी परीक्षा में सफल हुई हो। हे बहुला, आज भाद्रपद चतुर्थी का दिन है और मैं तुम्हें यह आशीर्वाद देता हूँ कि भाद्रपद चतुर्थी का दिन गौ माता के रूप में तुम्हारी पूजा होगी और जो तुम्हारी पूजा करेगा वह मेरी ही पूजा करेगा, उसे धन व संतान की प्राप्ति होगी और उसकी सभी मनोकामनाओं को मैं पूर्ण करूँगा। ऐसा आशीर्वाद देकर भगवान बहुला को लेकर वापस नंदगांव में आ गए और उसे उसके बछड़े के पास छोड़ दिया। इस प्रकार जो भी मनुष्य भक्ति पूर्वक बहुला चौथ का व्रत करता है, गायों की पूजा करता है तथा श्रवण करता है, स्वयं सुनता है, दूसरों को सुनाता है, तो वह संतान सुख, धन धान्य व समृद्धि को प्राप्त करता है और भगवान का आशीर्वाद सदा उस पर बना रहता है। यदि आपको कहानी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें व शेयर भी करें। धन्यवाद।